Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे रीजनिंग के इंपॉर्टेंट प्रश्नों की। और दोस्तों बहुत बार ये प्रश्न एग्जाम में रिपीट हुए हैं, जो प्रश्न बार बार रिपीट हुए हैं वही प्रश्न लेकर के आया हूं। तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा और अंत तक देखेंगे तो ज़रूर आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा, कुछ ऐसे प्रश्न सीखने को मिलेंगे जो पहले आपको नहीं आते थे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है आपका, यदि किसी कूट भाषा में ओसिन को इतना और नॉर्थ को इस रूप में कोडित किया जाता है तो उसी कूट में हॉर्न को किस रूप में कोडित किया जाएगा। देखिए ओसिन को इस रूप में कोडित किया गया। देखिए अगर आप क्या करेंगे, इनको सबको नंबरिंग करेंगे। कभी-कभी ऐसा होता है कि ज़रूरी नहीं है कि आपको इनको नंबरिंग ही करना है। देखिए आपको क्या दे रखा है, ओसिन, ओसिन दे रखा है, ठीक है, यहाँ पर ओसिन, और ओसिन का दोस्तों कोड क्या है, one five nine seven two, one five nine seven two. इसका मतलब क्या है, ओ का कोड हो गया वन, सी का हो गया फाइव, ई का हो गया नाइन, ए का हो गया सेवन और एन का हो गया टू। अब यहाँ पर जिस तरीके से नॉर्थ को भी देख लेते हैं, ठीक है, ये नॉर्थ का क्या कोड है, नॉर्थ का है two one eight three six, two one eight three six, ठीक है। और पूछ रहा है हॉर्न का, किसका पूछ रहा है दोस्तों, आपसे पूछ रहा है हॉर्न का। क्लियर। अब आप यहां पर मैच कर लीजिए। मैच करने का मतलब यह है कि सबसे पहले आपको पता करना है कि एच का कोड क्या होगा। तो एच का कोड दोस्तों यहां पर कितना है, सिक्स है, तो यहां पर भी एच का कोड आप क्या रखेंगे, सिक्स रखेंगे। ओ का कोड यहां पर वन है और यहां पर भी ओ का कोड वन है, तो यहां पर भी ओ का कोड क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, ठीक है। आर का कोड यहां पर कितना है, आठ है, तो यहां पर भी आठ हो जाएगा। एन का कोड फाइंड करना है, एन का कोड देखेंगे आप, यहां पर भी दो है, यहां पर भी दो है, तो यहां पर भी क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। Six one eight two, six one eight two ये आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों। किस ऑप्शन में दे रखा है ये देखिए आप, सिक्स वन एट टू ये दे रखा है सी ऑप्शन में, तो ये आपके प्रश्न का क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से प्रश्न को हल करिएगा अगर इस तरह का प्रश्न आपको दिया गया है तो, ठीक है। आपको डायरेक्ट क्या करना है, डायरेक्ट मैं आपको बता रहा हूं, इस तरह के प्रश्न को डायरेक्ट करने के लिए आपको दिया गया है हॉर्न, आपको हॉर्न दिया गया है तो सीधा सीधा यहां पर देखिए एच दे रखा है, तो एच यहां पर दे रखा है, क्या आप कहेंगे एच दे रखा है, एच का कोड कितना है, सिक्स, सिक्स लिखेंगे डायरेक्ट। इतना कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है आपको, डायरेक्ट करेंगे। एच दे रखा है, एच का कोड सिक्स है तो सीधे सिक्स लिख लीजिए आप, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पर बताऊं, मुझे एच का कोड चाहिए, एच का कोड कितना है, सिक्स है, मैंने सिक्स लिख लिया। ओ का कोड चाहिए, ओ का कोड कितना है, वन है, मैंने वन लिख लिया, ठीक है।
आर का चाहिए, आर देखिए कहाँ पर है, तीसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे यहाँ पे आठ दे रखा, मुझे आठ मिल गया। आर का कोड चाहिए, एन का कोड चाहिए, एन का देखेंगे कोड कितना, एन का कोड है दो, मैंने दो लिख लिया। ये मैंने आपको पूरा डिटेल में समझाया है, वरना आप जब एग्जाम में प्रश्नों को सॉल्व करेंगे तो इतना करने की ज़रूरत है नहीं आपको, डायरेक्ट देखिए, डायरेक्ट सॉल्व कीजिए, दो सेकंड में आंसर आएगा। उम्मीद करता हूँ सभी को प्रश्न बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, दी गई संख्या में अगली संख्या क्या होगी। देखिए यहाँ पर एक सीरीज आपको दी गई है, यहाँ पर प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर क्या आएगा ये आपको बताना है। तो आपको क्या करना है, संख्याओं को ध्यान से देखना है। जब आप संख्याओं को ध्यान से देखेंगे तो संख्या आपको क्या लगेंगी, बढ़ते हुए क्रम में है। सात से आठ हो रहा है, आठ से सोलह, सोलह से तैंतालीस, मतलब संख्या आगे की तरफ बढ़ रही है। कभी-कभी क्या होती है, बढ़ेगी फिर घटेगी, फिर बढ़ेगी फिर घटेगी। तो उसमें हम क्या करते हैं, एक एक संख्या को छोड़ करके रिलेशन बनाते हैं। लेकिन संख्याएं जब लगातार बढ़ रही हैं तो लगातार रिलेशन बनाना है। अब देखिए सात से क्या हुआ, आठ, कितना बढ़ गया, आप कहेंगे एक बढ़ा। आठ से हो गया सोलह, कितना बढ़ेंगे, आप कहेंगे आठ में आठ जोड़ेंगे तो सोलह हो जाएगा। सोलह से हो रहा है तैंतालीस, तो सोलह में हम कितना जोड़ेंगे कि तैंतालीस हो जाए, आप कहेंगे सर सत्ताईस जोड़ दीजिए तैंतालीस हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर कितना जोड़ा जाए ये आपको नहीं पता, तो किस रिलेशन में ये जोड़ी जा रही है संख्या वो आपको पता करना। देखिए यहाँ पर क्या होता है, एक, तो मैं एक को एक का क्यू लिख सकता हूँ। यहाँ जोड़ा गया आठ, आठ का मतलब मैं दो का क्यू लिख सकता हूँ। यहाँ जोड़ा गया सत्ताईस, सत्ताईस का मतलब मैं तीन का क्यू लिख सकता हूँ। तो इसका मतलब यहाँ क्या जोड़ा जाएगा, चार का क्यू। एक जोड़ा गया मतलब एक का क्यू, फिर दो का क्यू जोड़ा गया, फिर तीन का क्यू, तो इस बार क्या जोड़ा जाएगा, चार का क्यू। चार का क्यू का मतलब है चौंसठ। तो तैंतालीस में क्या करेंगे, चौंसठ जोड़ेंगे, तो तीन और सात कितना, चार कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। छः और चार कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। इसका मतलब आपके प्रश्न का सही आंसर आ गया एक सौ सात। एक सौ सात दे रखा है सी ऑप्शन में, ये क्या हो जाएगा, आपके प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा बिना किसी डाउट के। क्लियर? तो आपको रिलेशन पता करना है, ये चीज़ आपको मालूम होनी चाहिए कि पहले एक बड़ा, आठ बड़ा, फिर सत्ताईस। तो आपको ये चीज़ याद होनी चाहिए कि एक क्या होता है, एक का क्यूब, दो होता है दो का क्यूब, सत्ताईस होता है तीन का क्यूब। तो संख्या कैसे बढ़ रही है, क्यू की फॉर्म में बढ़ रही है, वो भी लगातार, एक का, दो का, तीन का, चार का, पाँच का, इस तरीके से बढ़ेगा। ठीक है दोस्तों, सबकी समझ में बात आ गई। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए प्रश्न का सही वेन आरेख बताओ। माता पिता कवयित्री। देखिए यहाँ पर माता आपकी समझ में आ रहा है, पिता भी समझ में आ रहा है, लेकिन कुछ लोग ऐसे होंगे जिनकी समझ में ये कवयित्री नहीं आ रहा होगा। तो मैं आपको एक बात बता दूं, आप जानते हैं कवि, ठीक है, कवि जानते हैं आप, कवि, कवि जो होते हैं वो होते हैं दोस्तों मेल, ठीक है, और कवयित्री कौन होती है, वो होती है दोस्तों फीमेल।
क्लियर, इतनी बात समझ में आ गई। जैसे पिता हमारे मेल होते हैं, माता फीमेल, उसी तरीके से कवि जो होते हैं वो मेल होते हैं और कवयित्री जो होती है वो होती है फीमेल। इतनी बात समझ में आ गई। अब इसे काट दीजिए। तो देखिए किस तरीके से इसका वेन आरेख बनेगा मैं आपको बता सकता हूँ। पिता एक फीमेल होते हैं, माता एक, पिता मेल होते हैं, माता फीमेल और कवयित्री भी दोस्तों फीमेल। तो देखिए यहाँ पर क्या हो सकता है, कुछ माताएं कवयित्री हो सकती हैं, जो माताएं हैं वो कवयित्री हो सकती हैं, तो माताएं कवयित्री हो सकती हैं, इस बात में तो कोई दो राय नहीं है। तो देखिए रिलेशन कैसे बनेगा, ये क्या होगी दोस्तों, हमारी माताएं हो गई, ठीक है, और कुछ माताएं कवयित्री हो सकती हैं, तो जो रिलेशन बनेगा माता का कवयित्री से बनेगा तो जोड़ के बनेगा, चाहे ऐसे बना लीजिए, ठीक है। कुछ माताएं हो गई और माताएं कुछ हमारी कवयित्री हो सकती हैं और जो पिता है वो अलग रहेंगे इस तरीके से, ठीक है। तो देखिए इस तरीके का डायग्राम आपको कौन सा नजर आ रहा है, आप कहेंगे पहले ऑप्शन में आ रहा है, ये आपका सही आंसर हो गया। देखिए दोस्तों, या मैं आपको एक चीज़ बता दूं, आप कहेंगे सर आपने बिल्कुल ऐसा ही डायग्राम बनाया है जो ऑप्शन में है, ठीक है। अब मैं आपको एक बात बताता हूँ, ये हो गया दोस्तों हमारी माता का आरेख, ठीक है, माता का। कवित्री को आपको बनाना है कवित्री का, ठीक है। तो कवित्री का चाहे आप ऐसे बना लीजिए, ठीक है, ये आपके पिताजी का हो गया। एक और तरीके से बनाइए, मैं इधर बनाता हूँ, ये आपकी माता का हो गया। माताएं कुछ कवित्री हो सकती हैं तो इस तरीके से बना लीजिए, और जो पिता है वो अलग हो जाएंगे, इस तरीके से बना लीजिए। तो ये वाला डायग्राम भी सही है आपका, ये वाला आरेख भी सही है और ये वाला भी सही, एक ही चीज़ है तीनों, ठीक है। इस वाले आरेख को और इस वाले आरेख को आप देखेंगे तो कुछ अलग है, बिल्कुल अलग नहीं है। ये आपकी माताएं हो गई, ये कावित्री हो गई, ये आपके पिताजी हो गए। माताएं कावित्री जुड़ी हुई हैं बिल्कुल इसी की तरह, ये आपके पिताजी हो गए। तो इस, इस वेन आरेख में और इस वेन आरेख में कोई फर्क नहीं है। बात दोस्तों सभी की समझ में आगे होगी। और सबसे ज़रूरी बात थी कि कुछ स्टूडेंट को ये नहीं पता होगा कि कावित्री क्यों दे रखा है, इसका क्या मतलब है। तो अब आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। प्रश्न अगर एग्जाम में पूछा जाएगा कावित्री करके तो गलत बिल्कुल मत करना, ठीक है दोस्तों, सभी की समझ में बात आ गई। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, रमेश 20 किलोमीटर पश्चिम की तरफ चला, फिर दक्षिण की तरफ मुड़ा और 20 किलोमीटर चला और फिर पूरब की तरफ मुड़कर 20 किलोमीटर चला, वो अब शुरुआती बिंदु से कितनी दूरी पर है? ठीक है, देखिए मैंने यहाँ पर क्या है, दो आपको डायग्राम बना रखे हैं, मतलब जो दिशाएं होती हैं दो बना रखी हैं। क्यों बना रखी हैं? क्योंकि मैंने जब एक बार वीडियो बनाया था तो आपको बहुत कन्फ्यूज़न हुआ था, उस कन्फ्यूज़न को दूर करने के लिए मैंने यहाँ पर दो दो आरेख बना रखे हैं। अब मैं आपको समझाता हूँ। देखिए कुछ लोग तो ये कहते हैं कि सर ऊपर की तरफ पूरब होता है, कुछ कहते हैं ऊपर की तरफ उत्तर होता है।
चाहे तो आप पूरब उत्तर ऊपर की तरफ रखिए, चाहे नीचे की तरफ रखिए, चाहे पूरब को यहाँ रख लीजिए, चाहे यहाँ रख लीजिए, कहीं पर भी रख लीजिए। बस आपके दिमाग में ये चीज़ होनी चाहिए कि पूरब के जस्ट अपोजिट क्या होता है, पश्चिम। पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण, ये आपको मालूम है। पूरब कहीं पर भी लिख लो, चाहे यहाँ लिख लो पूरब, चाहे यहाँ लिख लो, चाहे यहाँ कहीं पर भी लिख लो। बस सबसे पहली बात क्या पूरब के जस्ट अपोजिट तो पश्चिम होता है और उत्तर के जस्ट अपोजिट दक्षिण होता है, ठीक है, ये बात आपको कंफर्म है। तो पूरब आप कहीं पर भी लिख लिए, यहाँ पर आपने पूरब लिखा तो पूरब के जस्ट अपोजिट पश्चिम लिखेंगे, और पूरब के लेफ्ट साइड में 90 डिग्री पर लेफ्ट साइड में क्या लिखेंगे आप, उत्तर, ठीक है, उत्तर के जस्ट अपोजिट दक्षिण लिख देना है, सवाल गलत नहीं होगा। मैंने देखिए पूरब इस बार यहां पर लिखा है, पूरब के जस्ट अपोजिट पश्चिम हो गया, उत्तर के जस्ट अपोजिट दक्षिण, ठीक है। मैंने पूरब यहां लिखा तो मुझे एक चीज मालूम थी कि पूरब के लेफ्ट साइड में, लेफ्ट साइड में उत्तर होता है, तो मैंने पूरब यहाँ लिखा तो मुझे मालूम है कि पूरब के मैं लेफ्ट साइड में जाऊंगा, लेफ्ट में जाऊंगा तो उत्तर मिलेगा, तो उत्तर के जस्ट अपोजिट दक्षिण हो गया, ठीक है। तो इसमें कभी भी गलती मत करना, चाहे पूरब यहाँ दिया जाए, चाहे यहाँ पर, चाहे यहाँ पर। पूरब के जस्ट अपोजिट पश्चिम को लिखिए और पूरब के लेफ्ट साइड में उत्तर होगा, उत्तर के सामने दक्षिण होगा, ठीक है। अब प्रश्न में दोस्तों क्या कह रहा है, रमेश पश्चिम की तरफ 20 किलोमीटर चला। यहां पर रमेश है 20 पॉइंट पर, ठीक है। कहाँ चला है, पश्चिम की तरफ। पश्चिम कहाँ है दोस्तों, यहाँ पर। यहाँ पर चला दोस्तों कितना, वो चला यहाँ पर 20 किलोमीटर, यहाँ पर आ गया 20 किलोमीटर चल के। फिर दक्षिण की तरफ मुड़ गया और 20 किलोमीटर चला। फिर मिलेगा दोस्तों दक्षिण की तरफ मुड़ेगा, दक्षिण इधर है इस साइड में, तो दक्षिण की तरफ मुड़ेगा और 20 किलोमीटर चलेगा, तो यहाँ तक 20 किलोमीटर चल लिया, ठीक है। फिर पूरब की तरफ मुड़ा और 20 किलोमीटर चला। अब पूरब कहाँ पर है, ऊपर की साइड में, तो पूरब की तरफ चलेगा और 20 किलोमीटर चलेगा, ठीक है, समझ में आई बात। अब वो कह रहा है कि शुरुआती बिंदु से कितनी दूर है, तो शुरुआती बिंदु तो उसका ये है, यहाँ से वो कितनी दूर है, अब यहाँ पर है, तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी दोस्तों कितनी है, 20 किलोमीटर की। देखिए यहाँ से यहाँ 20 है, यहाँ से यहाँ 20 है, ये आमने सामने वाली बराबर है दूरी, यहाँ पर 20 है तो इसके सामने वाली भी 20 होगी। तो अब वो शुरुआती बिंदु से कितनी दूरी पर है, 20 किलोमीटर की दूरी पर है। पहला ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। अगर वो प्रश्न में ये कह देता कि वह कितनी दूरी तय की उसने, तो 20 और 20 60, 40 और 20 60 किलोमीटर की दूरी तय की। लेकिन उसने क्या पूछा है कि शुरुआती बिंदु से कितनी दूरी पर है, वो 20 किलोमीटर की दूरी पर है। समझ में आ गई बात। चाहे आप इस डायग्राम से सॉल्व कर लो तब भी आंसर 20 किलोमीटर ही आएगा। क्लियर हुई? उम्मीद करता हूं कि सभी को समझ में बहुत अच्छे से प्रश्न आ गया होगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, 5 का रिलेशन 100 से है तो 7 का रिलेशन क्या बनेगा।
पाँच से पहुंचना है सौ पर, तो पाँच से सौ पर आप कैसे पहुंच सकते हैं? अगर आप कहेंगे कि पाँच का मल्टीप्लाई अगर आप बीस से करें तो आपको कितना मिलेगा? आप कहेंगे सर सौ मिलेगा। पाँच का मल्टीप्लाई बीस से करेंगे सौ। उसी तरीके से सात दे रखा है तो सात का मल्टीप्लाई भी कितने से करते हैं? बीस से कर दें। बीस से करेंगे तो कितना हो जाएगा? सात दूने का चौदह और एक ही जीरो, एक सौ चालीस। एक सौ चालीस ऑप्शन में है नहीं, तो इसका मतलब ये जो लॉजिक है आपका नहीं लगेगा, कोई दूसरा लॉजिक लगेगा। पाँच से सौ पर पहुंचे तो हमने बीस से मल्टीप्लाई करके पहुंचे, यहाँ पर बीस से मल्टीप्लाई करके पहुंचे तो एक सौ चालीस तो ऑप्शन में है नहीं, तो इसका मतलब कोई दूसरा लॉजिक है। अब देखिए दूसरा लॉजिक आप क्या सोच सकते हैं कि यहाँ पर क्या है, पाँच है। अगर आप पाँच का स्क्वायर करें तो कितना होता है, पच्चीस होता है। पच्चीस से सौ पर पहुंचने के लिए क्या करेंगे, अगर आप पच्चीस का मल्टीप्लाई चार से करते हैं तो आपको सौ मिलेगा। ठीक, पहली बात। यहाँ पर सात है तो सात का स्क्वायर करेंगे कितना होता है, सात का स्क्वायर आप करेंगे तो सात का स्क्वायर होता है दोस्तों उनचास। ठीक है, स्क्वायर किया, स्क्वायर करने के बाद जो आया उसका चार से मल्टीप्लाई, यहाँ पे स्क्वायर किया, स्क्वायर करने के बाद जो आया उसका भी हम क्या करेंगे, चार से मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, कितना आ जाएगा, चार निमा छत्तीस का छः, कैरी का तीन, चार चौके सोलह, कैरी का तीन कितना हो जाएगा उन्नीस, मतलब वन नाइन्टी सिक्स आया है। वन नाइन्टी सिक्स देखेंगे चार ऑप्शन में तो डी ऑप्शन में दे रखा है, तो ये क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा आपका। क्लियर। तो ये सोचने का तरीका है आपका कि पाँच से जब सौ पर पहुंचना है तो इस तरीके से नहीं पहुंच पाए तो इस तरीके से भी पहुंच सकते हैं कि पाँच का स्क्वायर करके पच्चीस आया, पच्चीस का मल्टीप्लाई चार से किया तो सौ पर पहुंच गए। उसी तरीके सात का स्क्वायर किया तो उनचास आया, उनचास का मल्टीप्लाई चार से किया तो वन नाइन्टी सिक्स पर पहुंच गए और वन नाइन्टी सिक्स डी ऑप्शन में दे रखा है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि सभी को प्रश्न बहुत अच्छे तरीके से दोस्तों आ गया होगा। दोस्तों वीडियो पसंद आया लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबाइए दोस्तों। धन्यवाद।